नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। सबसे पहले आपको नव वर्ष 2020 की हार्दिक शुभकामनाएं। ये वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, अर्थात जो भी चीज़ें आप अपने उम्मीद जो भी किए हुए हैं अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन सबको प्राप्त करें, ऐसी मेरी आशा रहेगी। NewUTKARS IAS team की ओर से आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आप लोग एक नए जोश के साथ इस वर्ष के लिए लगिए और अपने जितनी भी आप जो भी चीज़ें आप ख्वाहिश है आपकी पूरी करने की, उनके लिए अपनी मेहनत कीजिए, फल आपको उसका जरूर मिलेगा। अर्थात 2020 को जो लोग सक्सेस नहीं हो पाए हैं उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा, जो लगातार लगे हुए हैं या कहें कि जो भी आप परीक्षा देते हैं, मान लीजिए जैसे आप कोई परीक्षा दे रहे हैं तो उसके लिए एक सिलेबस होता है कि हाँ History आएगी, ज्योग्राफी आएगी, फिजिक्स आएगी, केमिस्ट्री आएगी, बायोलॉजी आएगी, आदि आदि चीज़ें ये सिलेबस में पूछा जाता रहा है। और सबसे पहली बात ज़रूरी यह है कि आती आपको सभी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं कि आपने कभी ज्योग्राफी नहीं पढ़ी, आपने कभी फिजिक्स नहीं पढ़ी, आपने कभी केमिस्ट्री नहीं पढ़ी, लेकिन जब एग्जाम हॉल में जाते हैं तो आपको कुछ प्रश्न पढ़े हुए सब लगते हैं लेकिन आप उनको सही नहीं कर पाते हैं। तो ज़रूरी यही है कि कहने का मतलब यही है कि जब आके एक लेंस लेते हैं और उसको सूरज के प्रकाश के सामने करते हैं तो जब तक उसकी किरणें एकाग्र नहीं हो पाती तब तक वहाँ पर आग नहीं जलती है। बिल्कुल उसी तरीके से सभी सब्जेक्ट को अर्थात सब्जेक्ट रूपी किरणों को एकाग्र करने की जरूरत है ताकि वो कह सकते हैं कि बिल्कुल स्पॉट पे वहां पे लगे और आग लग जाए। कहने का मतलब यही कि सब्जेक्ट सभी सब्जेक्ट को थोड़ा सा फोकस करने की जरूरत है। पढ़े आप सब कुछ है, उनको एक बांधने की जरूरत है, एक दिशा देने की जरूरत है। उस दिशा में ही क्या करना है, प्रहार करना है, तभी आपको उसके लिए सफलता मिल सकती है। पढ़े सब लोग हैं, कोई ऐसा नहीं है जो कुछ पढ़ा नहीं होगा। सभी जब एग्जाम देने जाते हैं तो पढ़ के सब जाते हैं, ऐसा कोई नहीं होगा कि जो एग्जाम देने जा रहा पढ़ के ना जाता हो। तो जरूरी यही है कि उसको लेकर के आप सजगता बनाएं और एकाग्रता के साथ बिल्कुल सभी सब्जेक्टों को एक बांध लीजिए, कैसे कि उनको एक अच्छे डायरेक्शन में तैयारी कीजिए, आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो फिलहाल मध्यकालीन इतिहास की श्रृंखला में हम पढ़ रहे थे मुगल काल के बारे में। मुगल काल में इससे पहले मैंने अकबर के अकबर के इस वीडियो में देखेंगे, इससे पहले मैंने बाबर और हुमायूं के बारे में बता दिया था। मैं आपको बता दूं कि अकबर के इस वीडियो में मैं आपको दो पार्ट में इसमें बताऊंगा। एक पार्ट में अकबर को पूरा बता पाना संभव नहीं है, इसलिए मैं इसको दो पार्ट में बताऊंगा। इस पार्ट में मैं अकबर के प्रारंभिक जीवन और उसके बाद की इसकी जो प्रमुख विजय हैं उनके बारे में बताऊंगा। इसके आगे की वीडियो में मैं जो अकबर की कुछ नीतियां रही हैं और उसके जो का, उसने जो प्रमुख कार्य किए हैं उनके बारे में बताऊंगा। तो फिर आइए देखते हैं अकबर के बारे में। अकबर के बारे में बता दूं कि इसके जो पिता का नाम हुमायूं था और इसकी जो इसका जो जन्म हुआ था अमरकोट के राजा भीरसाल के महल में इसका जन्म हुआ था। उस समय जब हुमायूं क्या कर रहा था कि जब निर्वासन की जिंदगी जी रहा था, शेरशाह सूरी ने उसको अपने क्षेत्र से भगा दिया था और पूरी कह सकते हैं पूरे दिल्ली पर अर्थात मुगल जो प्रशासन चल रहा था उस पर पूरे तरीके से अधिकार कर लिया था। तो इसके कहने का मतलब यह है कि जब अधिकार करने के दौर के बाद में तो जब वापस ये आता है भारत में हुमायूं, तो वहीं से क्या कहते हैं अकबर के ज़िंदगी के वो दिन शुरू होते हैं जब से उसका संघर्ष काल हम कह सकते हैं। सरहिंद की विजय में कह सकते हैं कि इसने हुमायूं का साथ दिया था और और हुमायूं ने क्या किया था, इसको सरहिंद की विजय कह दी थी कि इसी की, इन्हीं की वजह से ही हुई है, पूरा श्रेय उनको देता है। आइए देखते हैं। अकबर जन्म 15 अक्टूबर 1542 को अमरकोट के राजा भीरसाल के महल में, राजाभिषेक 14 फरवरी वैलेंटाइन डे के दिन 1556 में कलनौर गुरदासपुर में हुआ था, याद रखिएगा। और इसी के समय बैरम खां को इनका संरक्षक बना दिया जाता है। 1556 में सरहिंद के युद्ध में 1555 में हुमायूं का इसने साथ दिया था और हुमायूं ने इसको क्या कर दिया था, हुमायूं ने क्या कहा था कि अकबर को सरहिंद विजय का श्रेय बना दे दिया था। लेकिन आगे चल करके क्या होता है कि सरहिंद के विजय के बाद में 1556 में क्या होती है कि जो हुमायूं है वो इबादत खाने की पुस्तकालय की सीढ़ियों से लड़खड़ाता हुआ गिर जाता है और वहीं पे उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। लेकिन इसका समाचार जो है वो अकबर को नहीं दिया जाता है। आगे चल करके जब कलनौर में उसका राजाभिषेक किया जाता है तो उसको उसके बारे में जानकारी मिलती है 14 फरवरी 1556 को गुरदासपुर में, कलनौर में। जब ये शासक बनता है तो इसके सामने कई समस्याएं होती हैं। सबसे पहले राजनीतिक अस्थिरता, क्योंकि निर्वासन की जिंदगी जीने के बाद में जब ये भारत में आता है तो बिल्कुल वैसी कंडीशन बनी होती है जिस समय आप देखेंगे तो बाबर आया था भारत में, सब कुछ अस्त व्यस्त था, छोटे छोटे राज्य अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर चुके थे। तो उसी दौर में ये शासक बनता है तो राजनीतिक स्थिरता बहुत ज़्यादा थी। छोटे छोटे राज्य उधर अफगान जो थे वो बिल्कुल अपने आप को स्वतंत्र घोषित किए हुए थे, तो इसके सामने कई समस्याएं थी। अब दूसरा था विदेशी शक्ति का आगमन। विदेशी शक्तियों में हम देखेंगे पुर्तगाली भारत में आ चुके थे, उनका आगमन पुर्तगाल पुर्तगालियों का भारत में हो चुका था, तो वो भी आगे चल करके इसको टक्कर देने की कोशिश करेंगे, तो ये भी विदेशी शक्ति भी थी जिसको सीधे सीधे टक्कर दे रही थी। और उसके बाद में देखेंगे आर्थिक संकट। आर्थिक संकट की स्थिति इसलिए थी क्योंकि पूरा जो क्षेत्र था वो पूरा खाली हो चुका था, मतलब कि जो कोष था पूरी तरीके से खाली हो चुका था, क्योंकि हुमायूं बस तुरंत तुरंत सत्ता स्थापित किए हुए था, इसलिए उसको काफ़ी ज़्यादा समस्याएं झेलनी पड़ती, आर्थिक संकट था। लेकिन इन सभी समस्याओं से उबरते हुए एक अन्य समस्या इसके सामने आ जाती है जो होती है हेमू लेकर के आता है मुगल। मुगलों के समक्ष एक सबसे बड़ी समस्या हेमू लेकर के आता है। अफगान शासक है हेमू, जो क्या है, एक सेनापति है, वो क्या करता है इस, इसके सामने आ जाता है। और चूंकि हेमू जो है वो बिहार के क्षेत्र में शासक है, उसका सेनापति है, तो यहीं से क्या करता है वो, उसको पता चलता है कि हुमायूं की मृत्यु हो गई, तो सोचता है कि हम दिल्ली पे अधिकार कर लेंगे और एक, एक छत्र पूरा राज हम करेंगे। तो यहाँ से बिहार से होता हुआ आगरा पे अधिकार करता है, आगरा के बाद दिल्ली आता है, दिल्ली के बाद पानीपत की ओर रुख करता है, क्योंकि पानीपत के पास में क्या है, कलनौर के पास में ये रुके हुए हैं अकबर। उनको लगता है कि अकबर को पराजित करें, पूरा अपने अधिकार क्षेत्र में ले लें। क्या बता, एक बात मैं बता दूं कि दिल्ली पर अधिकार करने वाला ये अंतिम हिंदू जो शासक रहा है वो हेमू रहा है, इसने दिल्ली पर अधिकार कर लिया था। लेकिन उसी दौर में हम ज़्यादा देखेंगे तो अकबर की आयु अल्पायु ही है, बहुत कम उम्र है अकबर की, लेकिन उससे कहा जाता है कि आप छोड़ करके यहाँ से चले जाइए आप, क्योंकि आप कांधार की ओर रुख कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपकी जान को खतरा है। लेकिन वो बैरम खां जो होता है, जो उनका संरक्षक है, वो उनको कह सकते हैं थोड़ा सा और मोटिवेट करते हैं और इस युद्ध के लिए तैयार हो जाते हैं। जगह है पानीपत का, पानीपत हरियाणा का पानीपत, शामली के पास में, दिल्ली से कुछ दूरी पर। और यहीं पर इससे पहले भी एक निर्णायक युद्ध लड़ा जा चुका था मुगलों और अफगानों के बीच में। फिर दोबारा से कंडीशन वही बनती, मुगल और अफगान आमने सामने, एक तरफ हेमू, दूसरी तरफ अकबर, उसका संरक्षक बैरम खां। इस युद्ध में आप देखेंगे तो बैरम खां जो है वो कुशलता का परिचय देता है, चूंकि मुगल सेना के पास उतने ज़्यादा सैनिक नहीं थे। हेमू जीतने की कगार पर होता है, लेकिन अचानक उसकी आंख में तीर लग जाता है। आंख में तीर लगने से वो क्या होता है, हौदे में गिर जाता है। हाथी के जो जिसमें बैठते हैं ना, उसके सामने वाला क्षेत्र जिसमें बैठते हैं उसको हौदा बोला जाता है, उसमें वो गिर जाता है। गिरने के बाद में उसकी सेना में भगदड़ मच जाती है। उस हेमू को लेकर के अकबर के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है और कहते हैं कि बैरम खां ने उसकी तलवार घोंककर उसकी हत्या कर दी। इतिहासकार कुछ लेकर के मतभेद है, कोई कहता है हेमू हेमू को अकबर ने मार दिया, कुछ कहते हैं बैरम खान ने मार दिया, किसी ने मारा, मार दिया गया। पानीपत का युद्ध अकबर वर्सेज हेमू, हेमू विजयी। यहीं से क्या होगा कि पानीपत के युद्ध के बाद पूरी तरीके से ये जो सत्ता है वो फिर दोबारा से कह सकते हैं कि मुहर लग जाती है और मुगलों का शासन यहाँ पे पूरा शुरू हो जाता है। और बैरम खां को मैं बता दूं, खान बाबा इनको कहा जाता था, याद रखिएगा। और जो ये पानीपत के युद्ध के पश्चात में जो ये जो कंडीशन है, पानीपत के युद्ध 1556 से 1560 के बीच में बैरम खान इनका संरक्षक बनकर के करता है। लेकिन आगे चल करके बैरम खान से भी मतभेद हो जाता है, क्योंकि बैरम खान एक सिया था और अपने उच्च पदों पर सिया लोगों को नियुक्त कर रहा था। बैरम खान से और भी अन्य ऐसी ऐसी कंडीशन बनती है कि वो छोटे छोटे कह सकते हैं कि जितने भी निर्णय था वो अकबर के बिना पूछे ही स्वयं ले लेता था। इससे अकबर के जो साथी थे वो क्या करते हैं, क्रोधित हो जाते हैं और एक कह सकते हैं षड्यंत्र रचते हैं बैरम खां को लेकर के। वो बैरम खां के खिलाफ जो है अकबर का कान भरना शुरू कर देते हैं। अकबर के बैरम खां से क्रोधित हो जाता है और उनको पद से हटा देता है। इसके बीच में कई विवाद की स्थिति में बैरम खां विद्रोह भी कर देते हैं और उनको दोबारा बंदी बना करके लाया जाता है और बोला जाता है कि आप जालौन की सूबेदार, आप सूबेदारी ले लीजिए या फिर आप चले जाइए मक्का की यात्रा कर लीजिए। तो ये मक्का की यात्रा करना सुनिश्चित समझते हैं और उसी मक्का की यात्रा के जाने के दौरान में गुजरात में इनकी हत्या कर दी जाती है। पंद्रह सौ इकसठ में अफगान मुबारक खान ने इनकी हत्या कर देता है। ये हत्या इसलिए करता है, मुबारक खान का कहना था कि इसी ने मच्छीवाड़ा के युद्ध में मेरे पिता की हत्या कर दी है। आगे चल करके जो इसकी जो इसका जो पुत्र है अब्दुल रहीम, उसको लेकर के आता है और इनकी जो बैरम खां की वाइफ है उनसे अकबर शादी कर लेता है और इसके पुत्र जो अब्दुल रहीम है उसको खाने खाना की उपाधि दे देता है। खैर ये जो बाकी के जो पोर्शन है, जो इसकी नीतियाँ वगैरह, उनको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल अभी मैं इसके युद्धों के बारे में चर्चा करूंगा, एक हल्का सा सरफेस एरिया में आपको टच करा दे रहा हूँ।
बैरम खां की हत्या पंद्रह सौ इकसठ में हो जाती है और 1560 से चौंसठ के मध्य में अकबर हरम की स्त्रियों के संपर्क में आ गया और उनका शासन प्रशासन में क्या होने लगा कि थोड़ी सी दिलचस्पी बढ़ने लगी और कह सकते थे थोड़ा सा नियंत्रण स्थापित होने लगा। इसलिए कई इतिहासकार 1560 से पंद्रह के मध्य में अकबर के शासनकाल को पर्दा शासन कहते हैं। इसके बाद में आप देखेंगे तो शमसुद्दीन अकबर है। शमसन शमसुद्दीन अकबर क्या होते हैं, प्रधानमंत्री नियुक्त किए जाते हैं। दरअसल मैं बता दूं कि जो अकबर की दो धाय माँ थी, जिनको एक महामनगा एक दूसरी जीजी अनगा। चूंकि आप देखेंगे कि यहाँ पर बैरम खां का पतन हो चुका है, इससे शमसुद्दीन अकबर को, शमसुद्दीन जो है, शमसुद्दीन के अकबर क्या करता है, प्रधानमंत्री बना देता है और ये जीजी अनगा के पति हैं। लेकिन आगे चल करके उधम खां इनकी हत्या कर देते हैं और उधम क्या कोई महामनगा के पुत्र हैं। महामनगा के पुत्र उधम खां ने शमसुद्दीन की अकबर की हत्या कर दी, इसलिए उधम खां से अकबर काफ़ी नाराज हो जाता है। लेकिन अकबर इनको अपना भाई मानता था और दोनों का संरक्षण साथ साथ में हुआ था। लेकिन आगे चल करके इनकी ऐसी कंडीशन बन जाती है कि इनको छत से बार बार फेंकवाता है और उनकी हत्या हो जाती है, इनकी मरवा देता है कि इनको उधम खां को। यहीं से मैं इसको यहीं पे स्टॉप करूंगा और प्रमुख अभियानों की ओर आऊँगा, क्योंकि इसके कई पर्दा शासन है और जजिया करे सब नीतियाँ वगैरह, इबादत खाने की स्थापना, उनको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अब मैं आऊँगा इसके प्रमुख अभियान की ओर। अकबर थोड़ा फास्ट हो रहा है, आप चाहें तो इसको थोड़ा सा वीडियो को स्लो कर सकते हैं। आप जाएंगे साइड में, आपको तो तीन बिंदी दिखेंगी कोने पर, आप वहाँ पर जाइए और वहाँ पर आप थोड़ा सा इसको जो इसकी स्पीड है उसको आप थोड़ा सा कम कर सकते हैं, पॉइंट सेवन फाइव पे लगा लीजिए तो थोड़ा सा स्लो स्लो वीडियो चलेगी। तो फिलहाल आइए देखते हैं। सबसे पहले जो अकबर की विजय थी वो बाज बहादुर अर्थात मालवा विजय थी पंद्रह सौ इकसठ में। इस पंद्रह सौ इकसठ की विजय में अकबर ने क्या किया था, जो मालवा का शासक है बाज बहादुर को हराया था। मालवा के शासक, क्योंकि मालवा के शासक को हराना इसलिए जरूरी था क्योंकि वो दक्षिण पे थोड़ा सा नियंत्रण स्थापित करना चाहता था और गुजरात के क्षेत्रों में भी वो जाना चाहता था ताकि गुजरात से वो क्या है सीधे नियंत्रण स्थापित कर सके। बाज बहादुर एक अयोग्य शासक थे, उनकी और उनकी वाइफ जो है जिनका नाम है रूपमती, रूपमती भी है क्या कर, इन लो, दोनों लोगों की संगीत में काफ़ी ज़्यादा रुचि है, इसलिए ये इनका शासन प्रशासन में कुछ खास दिलचस्पी होती नहीं है। और तुरंत इनके ऊपर जब बाब अकबर हमला करता है, कुछ अकबर हमला करने के बाद में क्या होता है कि बाज बहादुर भाग जाते हैं और बाज बहादुर हारने के बाद में जो रूपमती हैं, ये जो श्रेय है मालवा के विजय ये उधम खां को दी जाती है और जो ये रूपमती हैं ये क्या कर लेती हैं, आत्महत्या कर लेती हैं। तो ये मालवा विजय पंद्रह सौ इकसठ अकबर की पहली विजय। अब आते हैं दूसरी, बहुत सारी विजय अकबर ने की है। चुनार विजय पंद्रह सौ इकसठ में, राजस्थान अभियान के दौरान कछवाहा राजपूत हैं, आमेर के राजा भारमल की पुत्री हैं हरखा भाई या जोधा भाई से इसने विवाह कर लिया, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो फिर नेक्स्ट देखिए मिर्ता विजय पंद्रह सौ बासठ में, गढ़कंटका अर्थात गोंडवाना का क्षेत्र वहाँ की विजय पंद्रह सौ चौंसठ में, मेवाड़ विजय सिसोदिया वंश का शासक था उनको हराता है, मेवाड़ विजय पंद्रह सौ अड़सठ, रणथंभौर विजय पंद्रह सौ उनहत्तर, कालिंजर विजय पंद्रह सौ उनहत्तर, जोधपुर और बीकानेर विजय पंद्रह सौ सत्तर। आगे चल करके रणथ मेवाड़ विजय के समय आप देखेंगे तो चित्तौड़ पे वो अधिकार कर लेता है, लेकिन फिर भी अधिकांश क्षेत्र ऐसे रहते हैं जिन पर अकबर अपना शासन नहीं स्थापित कर पाता है। तो जो मेवाड़ के आगे चल करके जो यहाँ के शासक बनते हैं वो है राणा प्रताप, और वो क्या करते हैं कि सीधे टक्कर लेने की कोशिश करते हैं किससे, अकबर से। और अकबर ने दोबारा चढ़ाई कर दी थी इनके ऊपर, इसलिए अकबर वर्सेस राणा प्रताप के बीच में 18 जून 1576 को युद्ध होता है, जिसमें अकबर विजयी हो जाते हैं और राणा प्रताप पराजित हो जाते हैं। इसके बाद ये एक युद्ध होता है गुजरात विजय पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर। इस युद्ध के सबसे कहते हैं यह अकबर का सबसे द्रुतगामी विजय था, युद्ध था जिसमें अकबर ने विजय की थी, गुजरात विजय। इस युद्ध के पश्चात इस अकबर ने पहली बार क्या किया था, समंदर को देखा था। गुजरात विजय का श्रेय अगर हम देखेंगे तो क्यों इसने किया, तो इसमें पहली बात तो ये थी कि कुछ जो गुजरात आप देख लीजिए, ये है गुजरात, इस पे विजय करने का मुख्य कारण ये कि यहाँ पे पहली बात तो पुर्तगालियों को ये ख़त्म करना चाहता था, दूसरा ये है कि समुद्री व्यापार को नियंत्रित भी करना चाहता था, और ये दक्षिण के क्षेत्र में विजय करना चाहता था। सीधी बात है, दक्षिण से जब इधर आ रहे हो तो अगर इन सब क्षेत्रों को नहीं जीतोगे तो यहाँ तक पहुँचोगे कैसे, इसलिए क्या करता है ये इन सबको विजयी करना शुरू करता है। इसके बाद में बंगाल एवं बिहार की विजय पंद्रह सौ चौहत्तर छिहत्तर, काबुल विजय पंद्रह सौ इक्यासी, कश्मीर विजय पंद्रह सौ पचासी छियासी, सिंध विजय पंद्रह सौ इक्यानवे, उड़ीसा विजय पंद्रह सौ बानवे। विजय हैं लेकिन इनमें कुछ खास चीज़ें हैं नहीं, इसलिए मैं इनको बता नहीं रहा हूँ। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी उनको मैं आपको जिक्र जरूर कर दूंगा। तो उड़ीसा विजय, सिंध विजय पंद्रह सौ इक्यानवे, उड़ीसा विजय पंद्रह सौ बानवे, याद रखिएगा। फिर कांधार विजय पंद्रह सौ पंचानबे, तो याद रखिए काबुल विजय पंद्रह सौ इक्यासी। तो इन सबको पूरा ये पूरा क्षेत्र जो आपको दिख रहा है ये लाइन वाला, ये पूरा जो था, ये आप देखेंगे तो ये पूरा अकबर के अधीन था, ये पूरा क्षेत्र जो था अकबर के अधीन था ये पूरा। फिर दक्षिण नीति आती है। दक्षिण में आप देखेंगे तो खान देश जो है वो अधीनता स्वीकार कर लेता है, बाकी के जो है अहमदनगर है, बीजापुर है, बरार है, ये सब अधीनता स्वीकार नहीं करते हैं। अहमदनगर बिल्कुल जैसे कोई बात किया तो हमेशा उल्टी कह सकते हैं जवाब देता है, कोई उनका जवाब ही नहीं देता है अकबर का। जब ये विजय की बात करते हैं तो अहमदनगर के ऊपर चढ़ाई करता है, कहीं कुछ टाइम के लिए अकबर के हाथ में रहता है, फिर निकल जाता है, हाथ में रहता है, फिर निकल जाता है, ऐसी कंडीशन बनी रहती है। और उसी में आप देखेंगे तो खानदेश ने अधीनता स्वीकार कर ली। सोलह सौ एक में यहीं पे खानदेश के पास में असीरगढ़ का किला अकबर ने जीत लिया। कई कूटनीतिक तरीके से अकबर ने जीता था इसको। तो सोलह सौ एक में असीरगढ़ का किला, और इस विजय के पश्चात ये अकबर की आखिरी विजय थी सोलह सौ एक में असीरगढ़ की। इस विजय के पश्चात में जब वापिस आता है तो जो उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में क्या करता है, बुलंद दरवाजा बनाता है, और बुलंद दरवाजा असीरगढ़ की विजय के पश्चात ही बनाता है और अपने आप को दक्षिण का बादशाह कहता है। और इसके बाद में चूंकि अकबर क्या हो रहा है, बीमार होता चला जा रहा है, और पंद्रह सौ पच्चीस से छब्बीस की मध्यरात्रि को, अर्थात पच्चीस से छब्बीस सोलह सौ पाँच में सोलह सौ पाँच में मध्यरात्रि में मृत्यु हो जाती है अकबर की और इसको शहादरा में दफनाया जाता है, आगरा में शहादरा में अपन दफनाया जाता है। और यहीं पर क्या क्या मृत्यु के बाद अर्श आसियानी कहलाता है। अर्श आसियानी का मतलब है स्वर्ग में रहने वाला, अर्श आसियानी इसको बोला जाता है। और यहीं से क्या होती है अकबर की, कह सकते हैं अकबर का अंत होता है और एक नया सम्राट बनता है सलीम, जो है फिलहाल अभी मैं सलीम को एक इस वीडियो के बाद एक और बताऊंगा, उसके बाद मैं सलीम पर आऊंगा जहांगीर के ऊपर। लेकिन अभी इस वीडियो में आप इसके में देखेंगे तो अकबर की प्रमुख नीतियों के बारे में बहुत सी अकबर ने ऐसी नीतियां हैं जिनके बारे में मैं पढ़ना रहेगा और बहुत सी कुछ है उन सब के बारे में कभी कभी परीक्षाओं में इनसे क्रम पूछ लिया जाता है कि क्रम बताइए, जजिया कर कब खत्म किया और पर्दा प्रशासन कब खत्म किया, और ऐसे ऐसे मिलाने के लिए आ जाता है, उनको आपको याद रखना पड़ेगा। और तीर्थ कर कब खत्म किया और इबादत खाने की स्थापना, दीन इलाही, ये सभी मैंने सब अभी सब बचा हुआ है, मतलब रिच पार्ट अभी बचा हुआ है। ये जो प्रमुख विजयें थी उनके बारे में मैंने बताया है। आगे की वीडियो में थोड़ा सा और मैं डीप में जाऊंगा और सभी चीज़ों को कवर करने की कोशिश करूंगा। तो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आपका अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।